चलिए हेलो एवरीवन। सो बेटा अभी देखिए लास्ट में जो क्वेश्चंस हमने किए थे तो उसका आपको थोड़ा सा एक बार इसको अच्छे तरीके से सारे क्वेश्चंस को देख लीजिएगा। तो ये लास्ट में हमने क्वेश्चन किया था बेटा, और इसमें आपको पता चल गया होगा कि भाई इंटीजर हमने लिखा था, उसका कॉन्जिक्यूटिव लिखा था, अकॉर्डिंग क्वेश्चन क्या कंडीशंस थी कि दोनों का स्क्वायर कैसा था, तो फाइनल हमारा आंसर भी आ गया था। और अब इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, अभी हमने इसका आंसर भी लिख लिया था, तो ये क्वेश्चंस को करने के बाद आप चीज़ें कंटिन्यू करना कि भाई तो आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी कि हाँ कैसे क्वेश्चंस में इक्वेशन हम बना रहे हैं, क्या कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं बेटा। तो देखो क्या लिखा है यहाँ पे कि the altitude of a right the altitude of right triangle is seven centimetre less than its base. क्या लिखा है बेटा, बेस जो है, बेस से एल्टीट्यूड कितना लेस है, कितना लेस है, सेवन लिखा है। क्या लिखा है देखिए, seven centimetre less than its base. किसका बेटा, राइट एंगल ट्रायंगल है ये, एक राइट ट्रायंगल का। तो बोल रहा है कि उसका हाइपोटेनस अगर थर्टीन गिवन है तो फाइंड करो कि अदर टू साइड्स कितनी होगी। भाई हाइपोटेनस हमको गिवन है, चलिए एक डायग्राम यहाँ बना लेते हैं हम लोग, ठीक है। चलो सो अभी इसमें हमें हाइपोटेनस कितना गिवन है बेटा, थर्टीन गिवन है। अब इसने क्या बोला कि बेस उसका जो है और एल्टीट्यूड क्या रिलेशन है कि एल्टीट्यूड कितना उसका seven centimetre less than its base. तो अगर हमने बेस को एक्स सपोज किया, आपको पता है इसको हम क्या बोलते हैं, बेस बोलते हैं, ये आपका हाइपोटेनियस हो गया। तो भाई इसका जो ये एल्टीट्यूड है वो कितना हो जाएगा बेटा, एक्स माइनस सेवन। हमारे क्वेश्चन में यही गिवन है कि बेस से कितना लेस है, सेवन लेस है। तो चलिए इसकी बात करते हैं अभी। तो हमें फर्स्ट ऑफ ऑल लिखना है क्या है कि हम इसके बेस को क्या सपोज कर रहे हैं। तो क्या लिखेंगे बेटा, let let the base be base of triangle be x suppose कर लेते हैं इसको। कितना है भाई, सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर। देन जब हमने बेस को एक्स सपोज किया तो क्वेश्चन में ऐसा बोला कि भाई सेंटी, सेवन सेंटीमीटर लेस है उसका altitude, then the altitude be कितना हो जाएगा बेटा ये एक्स माइनस सेवन। देखिए seven centimetre less than its base, ठीक है। चलिए अभी हाइपोटेनस हमको थर्टीन गिवन है, तो अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तो कोई चीज़ नहीं है, बट हाँ हम एक चीज़ ज़रूर लिख सकते हैं कि क्वेश्चन में जो हमको दिख रहा है राइट एंगल ट्रायंगल है, अगर अगर आपके पास कोई राइट एंगल ट्रायंगल है तो क्लियर पता चल रहा है कि हम लोग भाई इस इसमें एक रिलेशन होता है तीनों में, क्या होता है पाइथागोरस थ्योरम जो यूज़ करते हैं हम लोग। तो क्या होता था, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं भाई by the use of Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem देखिए पाइथागोरस थ्योरम से हम बेटा क्या लिख सकते हैं, थोड़ा समझना अच्छे से। हम ये लिख सकते हैं कि hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, ये होता था। चलिए वैल्यूज रख देते हैं। अभी वैल्यू कितनी कितनी हमको गिवन है वहाँ पे, देखिए थर्टीन गिवन है, तो डेट मीन्स कि थर्टीन स्क्वायर। पी कितना गिवन है बेटा हमको, एक्स माइनस सेवन गिवन है, परपेंडिकुलर जिसको बोल रहे हैं एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड और परपेंडिकुलर सेम बात, ठीक है। तो <clears throat> चलिए इसका नेमिंग लिख देते हैं यहाँ पे ऐसा ए बी सी कुछ, और बेस कितना है हमारे पास यहाँ पे बेटा, एक्स स्क्वायर है। अब ये इक्वेशन को जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगी, QUADRATIC EQUATION आएगी, और वो QUADRATIC EQUATION को बाय स्प्लिटिंग मिडिल टर्म करेंगे और अब इसका आंसर फाइंड कर लेंगे। तो फाइनली हमें इसके होल स्क्वायर ओपन करने हैं। ऑब्वियसली आपको पता है कि a minus b whole square क्या होता है, यू नो वेरी वेल। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो कितना होगा बेटा, one sixty nine is equal to a minus b whole square, मतलब a square plus b square, और बेटा माइनस का टू ए बी मतलब माइनस का फोर्टीन एक्स हो जाएगा ये, और ये क्या हो जाएगा बेटा, प्लस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो हमको फाइनली ऐसा कुछ दिखेगा यहाँ पे कि भाई one sixty nine is equal to, देखो बेटा ये कितना, टू एक्स स्क्वायर प्लस का फोर्टी नाइन और माइनस का फोर्टीन एक्स। अब ये जो फोर्टी नाइन और ये जो वन सिक्सटी नाइन लिखा है ना, ये भी क्या होगा, प्लस माइनस जो भी होगा। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्या होगा इसमें। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं इसमें अभी कि फाइनली हम क्या लिखने वाले हैं यहाँ पे कि ऐसा लिखा हुआ है हमारे पास में। सो, चलो नेक्स्ट पेज में आते हैं बेटा। देखो नेक्स्ट पेज में आएँगे तो थोड़ा सा हम यहाँ पे क्या करेंगे तो देखिएगा। ओके, सो देखो लास्ट क्वेश्चन जो हमने किया उसमें हमने कहाँ तक छोड़ा इसको कि one sixty nine is equal to one sixty nine बेटा इज इक्वल टू क्या लिखा हुआ है आप देख सकते हो यहाँ पे, T two x square plus forty nine, two x square plus का फोर्टी नाइन और बेटा माइनस का क्या लिखा है यहाँ पे फोर्टीन एक्स, माइनस का फोर्टीन एक्स, ठीक है। चलो अभी केवल इसको थोड़ा सा हमें सॉल्व करना है। QUADRATIC EQUATION तो बन गया लेकिन इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख देते हैं थोड़ा सा और अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। चलो क्या लिखते हैं देखो हम लोग यहाँ पे बेटा टू एक्स स्क्वायर माइनस का फोर्टीन एक्स और ये प्लस का फोर्टी नाइन है और ये यहाँ पे ट्रांसपोज होके क्या हो जाएगा माइनस का हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा प्लस का फोर्टी नाइन और माइनस का one sixty nine is equal to zero. अभी सॉल्व करते हैं आगे बेटा, देखिए क्या होगा यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर तो माइनस का फोर्टीन एक्स, जब इसको माइनस करेंगे हम तो देखो नाइन और नाइन कितना बेटा ज़ीरो हो जाएगा ये, और ये सिक्स और टू कितना हो जाएगा, सिक्स और फोर टू और ये वन, तो मतलब वन ट्वेंटी। वो भी कैसा, इसमें ग्रेटर वैल्यू कौन सी है बेटा, माइनस का ग्रेटर वैल्यू कौन सी है यहाँ पे देखिए, माइनस की वैल्यू ग्रेटर है तो साइन भी किसका आएगा, माइनस का आएगा, minus one twenty is equal to zero. तो अभी इसको हम क्या कर सकते हैं, इसमें टू को कॉमन ले सकते हैं, मतलब टू को इसमें से कट कर सकते हैं। तो हम लिख सकते हैं इसको सिंपल वे में, और इसको सिंपल कर सकते हैं कि एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स और माइनस का sixty is equal to zero. अब हमें इसको मिडिल टर्म स्प्लिट करना है। आपको इतनी सारी सारी चीज़ें सिखा दी गई हैं कि अभी कोई टेंशन नहीं होगा कि भाई इसका कोएफिशिएंट और इसका कांस्टेंट टर्म कितना होगा, यहाँ पे सिक्सटी आ जाएगा, सिक्सटी वन जा सिक्सटी। अब यहाँ पे ऐसे दो पार्ट करने हैं इसके, ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका मल्टीप्लिकेशन सिक्सटी हो और जिनका डिफरेंस कितना हो बेटा सेवन हो, तो क्या हो सकता है ट्वेल्व और फाइव। अब कौन सा साइन प्लस माइनस वो यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, तो हम क्या लिखेंगे बेटा यहाँ पे एक्स स्क्वायर और माइनस का ट्वेल्व एक्स हो जाएगा एंड प्लस का फाइव एक्स हो जाएगा और माइनस का sixty is equal to zero. चलिए यहाँ पे चेक करेंगे क्या आ रहा है बेटा, और यहाँ पे भी चेक कर लेंगे। तो चलो फाइनली यहाँ पे हमको क्या दिखा, एक्स कॉमन आ रहा है, क्या होगा बेटा एक्स माइनस ट्वेल्व हो जाएगा ये, इसमें क्या कॉमन है फाइव कॉमन है, तो एक्स माइनस ट्वेल्व, क्योंकि ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी हमारा कंप्लीट हो रहा है। तो I think अभी कोई टेंशन नहीं, अभी जो कॉमन ब्रैकेट है उसको लिख देंगे कितना एक्स माइनस ट्वेल्व, और बेटा ये क्या लिखा है x plus five is equal to zero. So we can write कि if x minus twelve equal to zero then भाई यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, एक्स इज इक्वल टू क्या आंसर आ जाएगा ट्वेल्व आ जाएगा। और बेटा यहाँ पे देखिए क्या लिखेंगे हम, if x plus five is equal to zero then then x equal to कितना आएगा यहाँ पे, then x is equal to बेटा माइनस फाइव आ रहा है। और देखो आपको बहुत अच्छे से पता है कि कभी भी हम लोग माइनस की वैल्यू तो कंसीडर, क्योंकि साइड्स कैसे नेगेटिव तो साइड होती नहीं कभी भी, ठीक है, ट्रायंगल की, तो हम ये माइनस फाइव वाला आंसर कंसीडर नहीं कर सकते, ठीक है। जब माइनस फाइव वाला आंसर हम कंसीडर नहीं कर सकते हैं तो इसका मीनिंग क्या है कि हमारा आंसर कौन सा होगा बेटा, एक्स इक्वल टू ट्वेल्व हो जाएगा। सो फाइनली हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे कि आंसर हमारा कितना x is equal to twelve. तो चलिए अभी वापस एक बार देखते हैं यहाँ पे कि हमने बोला भाई कि एक्स इक्वल टू हमारा आंसर क्या आ गया बेटा, ट्वेल्व आ गया। कितना आंसर आ गया, ट्वेल्व आ गया। तो अभी क्वेश्चन में हमने क्या बोला था कि जो हमने लेट किया था कि अगर हमारा बेस कितना है एक्स है तो उसका जो एल्टीट्यूड होगा वो कितना होगा बेटा, अगर हमने इसको एक्स सपोज किया था तो एल्टीट्यूड कितना था एक्स माइनस सेवन था। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे फाइनली कि भाई हमारा जो बेस आ गया वो कितना आ गया बेटा, बेस इक्वल टू कितना आ गया हमारे पास ट्वेल्व सेंटीमीटर। जब बेस हमारा ट्वेल्व सेंटीमीटर हो गया तो हम लिखेंगे भाई एल्टीट्यूड कितना हो जाएगा, Altitude is equal to कितना बेटा, ट्वेल्व माइनस सेवन, कितना आंसर आ गया बेटा, फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हमारा आंसर डन। तो इस तरह से क्वेश्चन को हमने सॉल्व किया। तो एक बार वापस समझ लीजिए, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट यही था कि हमें बस केवल पाइथागोरस थ्योरम का यूज़ करना था, ठीक है, डन। तो पाइथागोरस थ्योरम आपको बहुत पहले से ही पता है क्या होती है, वो हमने अप्लाई किया कि hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, जो वैल्यूज थी उनको पुट किया, क्वेश्चन को सॉल्व किया, हमारा आंसर सिंपल वे में आ गया। QUADRATIC EQUATION जनरेट की, उसको मिडल टर्म स्प्लिट किया और मिडल टर्म स्प्लिट करने के बाद हमारा फाइनल आंसर आया, ठीक है। तो इसको हमने मिडल टर्म स्प्लिट किया ऐसे, ओके, और फिर इसका फाइनल हमारा आंसर आ गया, डन, यहाँ पे करके। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं बेटा हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है यहाँ पे कि एक कोई, अब यहाँ पे कॉटेज इंडस्ट्री की कोई बात हो रही है जिसमें प्रोड्यूस हो रहा है क्या certain number of pottery articles, कुछ आर्टिकल्स हैं, एक दिन में कुछ आर्टिकल्स बन रहे हैं वहाँ पे। और कैसा बोल रहे हैं क्वेश्चन में कि it was observe on a particular day, <clears throat> जो उसका कॉस्ट है, प्रोडक्शन जो कॉस्ट हो रहा है एक दिन का, जैसे मान लीजिए कोई फैक्ट्री है कोई, तो वहाँ पे एक, एक दिन का जो भी प्रोडक्शन उनका कॉस्ट आ रहा है, जितना भी कॉस्ट उनका बन रहा है, वो क्या है कि जो हर आर्टिकल है उसका three was three more than twice the number of article. मतलब कि अगर आपने आर्टिकल को एक्स सपोज किया तो आर्टिकल का ट्वाइस क्या होगा बेटा, एक्स का टू एक्स होगा। और ये क्या बोल रहा है क्वेश्चन में देखिए कि बोल रहा है three more than twice the number of article. क्या बोल रहा है, twice the number of article. मतलब कि अगर आपने ट्वाइस, अ, आर्टिकल को एक्स सपोज किया तो उसका जो, अ, कॉस्ट आ रहा है वो कितना आ रहा है, टू एक्स प्लस थ्री आ रहा है, ठीक है, क्योंकि ट्वाइस से थ्री ज़्यादा आ रहा है। तो चलिए हम लोग इसको कंप्लीट करते हैं अभी क्वेश्चन को यहाँ पे अच्छे से कि भाई टू एक्स प्लस थ्री आ रहा है तो हम क्या लिखेंगे सबसे पहले बेटा यहाँ पे कि लेट क्वेश्चन में हमसे जो पूछा है find the number of article. देखो नंबर ऑफ आर्टिकल भी पूछ रहा है यहाँ पे और हमसे क्या पूछ रहा है कि एंड द कॉस्ट, किसका, ईच आर्टिकल का कॉस्ट भी, तो वो हमें पता ही कितना है टू एक्स प्लस थ्री। तो चलिए सॉल्व कर देते हैं इसको। तो क्या लिखेंगे बेटा, let the number of article be, the number of article be कितना बेटा, हमने इसको एक्स सपोज किया, देन अब देखो यहाँ पे एक बार कॉस्ट ऑफ क्या बोला उसने, each article, cost of each article. अब हमें क्या लिखना चाहिए आप चेक कर सकते हो बहुत इजी वे में। इसने बोला है कि it was observed on a particular day that the cost of production of each article was three more than three more than twice the number of article. मतलब कि ये आर्टिकल अगर तो इसका ट्वाइस कितना हुआ, टू एक्स हुआ, थ्री मोर देन मतलब कितना हो गया बेटा, प्लस का थ्री। अब यहाँ पे कंडीशन क्या हो रही है आगे देखते हैं कि भाई उसने बताया वो है कितना, नाइन्टी रुपीज़। कितना बोल रहा है वो, नाइन्टी रुपीज़ है।
तो अब एक चीज़ समझो भाई कि लाइक मान लो किसी के पास केवल आइसक्रीम है या किसी के शॉप में केवल चॉकलेट्स, एक शॉप की बात करते हैं नॉर्मल में, में तो वो चॉकलेट का प्राइस जो है और यहाँ पे जो हम इसको रिलेट कैसे कर सकते हैं क्वेश्चन को हमारे, कि वो जो चॉकलेट है, एक चॉकलेट का प्राइस अगर टेन रुपीज़ है, ठीक है, और उसके शॉप में वो दिन थाउजेंड चॉकलेट्स हैं, कितना थाउजेंड है, तो आप क्या करोगे, उसका जो वो दिन का कॉस्ट कितना हुआ उस बंदे का, तो डेट मीन्स कैसे फाइंड करोगे भाई, एक चॉकलेट अगर टेन रुपीज़ की है, वन चॉकलेट टेन रुपीज़ की है, तो सिंपल सा लॉजिक है भाई थाउजेंड चॉकलेट कितने होगी, तो आप क्या करोगे थाउजेंड इंटू टेन, तो आपका आंसर आ जाएगा टेन थाउजेंड। तो वैसे ही प्रोसेस में हम इसको भी सोचेंगे भाई ईच एक आर्टिकल का प्राइस, एक आर्टिकल मतलब टोटल एक दिन में जो आर्टिकल बन रहे हैं वो कितने हमारे एक्स हैं, और एक आर्टिकल का प्राइस कितना है टू एक्स प्लस थ्री। तो भाई एक दिन में एक्स आर्टिकल बन रहे हैं, मतलब थाउजेंड चॉकलेट है, आर्टिकल को किससे रिलेट करो, चॉकलेट से, थाउजेंड चॉकलेट से, और ये जो प्राइस है इसको किससे रिलेट करो, टेन रुपीज़ से, तो टोटल कितना है आपने मल्टीप्लाई किया। वैसे हम इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पे हमें गिवन है कि भाई एक दिन का जो उसका वन डे का, उस दिन का जो कॉस्ट आ रहा है वो कितना आ रहा है हमारा नाइन्टी रुपीज़ आ रहा है, उसका कितना आ रहा है नाइन्टी रुपीज़ आ रहा है। तो हम किसके इक्वल कर सकते हैं बेटा, आप क्या लिख देंगे according to question, according to question भाई जैसे वो शॉपकीपर ने वन डे में कितना thousand into ten, ten thousand rupees कमा लिया, वैसे यहाँ पे कितना आ रहा है एक आर्टिकल के लिए जो जितने भी आर्टिकल बन रहे हैं और एक आर्टिकल का प्राइस जो दे रखा है इसने, तो उसका कॉस्ट कितना है प्रोडक्शन वो दिन का नाइन्टी रुपीज़, तो मतलब इनका क्या हो जाएगा बेटा मल्टीप्लिकेशन। तो हम क्या लिख सकते हैं कि x into two x plus three किसके इक्वल बेटा नाइन्टी के इक्वल, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करेंगे, तो अब इसको जब सॉल्व करोगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ पे पहले हो जाएगा ये टू एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स, और ये नाइन्टी को भी इस साइड ले आते हैं तो माइनस का ninety is equal to zero. अब भाई ये ऐसा क्वेश्चन है कि अब ये तो बिल्कुल भी आपको क्लियर पता चल रहा है कि भाई ये तो कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि ये कैसे कट हो, ये तो थ्री आ रहा है तो इसमें कुछ कॉमन हमको नहीं मिल रहा है। तो भाई इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो देखो क्या होगा, यहाँ पे जब इसका सॉल्यूशन करने जाएंगे तो फाइनली हम ऐसा देखेंगे भाई हम रफ का थोड़ा सा यहाँ पे यूज़ करेंगे, और जब रफ वर्क हम करेंगे तो एक चीज़ समझ लो आप क्या होने वाला है कि भाई ये नाइन्टी टू ज़ा कितना होगा, इसका कोएफिशिएंट और ये कांस्टेंट वन एटी, माइनस का वन एटी आएगा। अब हमको ऐसे दो नंबर चाहिए, ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका मल्टीप्लिकेशन क्या हो बेटा वन एटी हो, बट उनका डिफरेंस यहाँ पे कैसा साइन है, माइनस का साइन है, डिफरेंस कितना आ जाए उनका थ्री आ जाए। अब ऐसे कौन से नंबर हो सकते हैं जिनका मल्टीप्लिकेशन 180 हो और डिफरेंस उनका थ्री हो, तो आपको प्रॉब्लम हो रहा है, तो हम क्या करेंगे 180 का यहाँ पे प्राइम फैक्टर कर लेंगे। क्या कर देंगे भाई, प्राइम 180 को प्राइम फैक्टर कर लेंगे, ठीक है। तो चलो इसको प्राइम फैक्टर पहले कर देते हैं अलग से हम यहाँ पे, ठीक है।
और प्राइम फैक्टर करने के बाद हम लोग इसको अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो टू से करेंगे तो कितना बेटा नाइन्टी, फिर देन टू से किया तो फोर्टी फाइव, और वापस से हमने इसको थ्री से किया तो फिफ्टीन आएगा, थ्री वन ज़ा थ्री फिफ्टीन, थ्री से किया तो फाइव आ जाएगा, फिर फाइव से करेंगे तो इसमें वन आ जाएगा। तो चलो भाई मैंने ऐसा चेक किया कि टू टू ज़ा फोर और थ्री थ्री ज़ा नाइन, अब नाइन और फाइव अगर मल्टीप्लाई करोगे तो फोर्टी फाइव, अब फोर्टी फाइव और फोर का डिफरेंस तो बहुत ज़्यादा, हमें डिफरेंस कितना लाना है, थ्री लाना है। तो हमने क्या किया, एक और थ्री को भी कंसिडर कर लिया, तो क्या हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, और ये कितना रहा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो फिफ्टीन और ट्वेल्व हमने चेक किया तो बिल्कुल सही कि उनका मल्टीप्लिकेशन वन एट्टी भी हो रहा है और उनका डिफरेंस कितना आ रहा है बेटा, डिफरेंस भी कितना आ रहा है उनका थ्री आ रहा है। तो चलिए हम लोग वहाँ पे इसको अच्छे तरीके से यहाँ पे लिख देते हैं। तो चलो नेक्स्ट पेज ले लेते हैं बेटा। तो आंसर मतलब यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास कि जो 180 था उसको हम कैसा ब्रेक कर सकते हैं 15 और 12 के केसेस में, और जो एडिशन अगर थ्री यहाँ पे तो प्लस का ये हो जाएगा 15 और माइनस का 12 हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट पेज हम लोग लेके इसको कंप्लीट करते हैं क्वेश्चन को। तो कितने इक्वेशन है भाई, टू एक्स स्क्वायर प्लस का three x, two x square plus का थ्री एक्स और माइनस का ninety is equal to zero. तो भाई अभी हमें पता चल गया है कि हमारे नंबर कौन कौन से, फिफ्टीन और ट्वेल्व। तो हमने क्या लिखा, टू एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेल्व एक्स प्लस का फिफ्टीन एक्स और माइनस का ninety is equal to zero, ऐसा स्प्लिट कर दिया। तो हमने क्या किया भाई, प्लस की वैल्यू को साइन प्लस का फिफ्टीन को क्यों दिया, क्योंकि यहाँ पे प्लस का क्या था, थ्री था, ठीक है। चलिए अभी इसको आगे सॉल्व करते हैं। अब इसमें कॉमन चेक कर लेंगे, इसमें चेक कर लेंगे और देखते हैं कैसे सॉल्यूशन आता है इसका। वही जो हमारा फैक्टराइजेशन का मेथड है वही अप्लाई कर रहे हैं। क्या कॉमन है बेटा यहाँ पे, टू एक्स कॉमन, क्या रह गया यहाँ पे, केवल एक्स बचा, remaining part x only, and two six twelve, that's why six. So now here fifteen common and x minus six, because fifteen x and fifteen six ninety is equal to zero. So finally यहाँ से हम चेक करेंगे कि एक ब्रैकेट में आ जाएगा बेटा एक्स माइनस सिक्स होगा और एक सेकेंड ब्रैकेट में क्या रहा है टू एक्स प्लस फिफ्टीन, किसके इक्वल बेटा, जीरो के इक्वल आएगा। If x minus six equal to zero then we can write x is equal to बेटा कितना आंसर आएगा, सिक्स आएगा। मीन्स जो नंबर ऑफ आर्टिकल्स हमारे आ गए वो कितने आ गए, सिक्स आ गए। अभी जरा इस ब्रैकेट को भी चेक कर लेते हैं। So if two x plus fifteen is equal to zero, तो बेटा यहाँ से फिर देखिए क्या आंसर आएगा, two x equal to minus fifteen and x is equal to क्या आएगा भाई, माइनस का फिफ्टीन बाई टू।
और भाई नंबर ऑफ आर्टिकल कभी फ्रैक्शन में भी नहीं हो सकते और नेगेटिव में भी नहीं हो सकते, तो ये हमारे आंसर पॉसिबल नहीं है। तो हमारा आंसर क्या हुआ बेटा, सिक्स हुआ। मीन्स हम क्या लिखेंगे, आंसर क्या लिखेंगे बेटे, सो नंबर ऑफ आर्टिकल्स कितना आएगा बेटा, सिक्स आएगा। और क्या लिखेंगे हम लोग, कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल क्या था बेटा क्वेश्चन में, टू एक्स प्लस थ्री, क्या था, टू एक्स प्लस थ्री, मतलब कि टू एक्स कितना आया हमारा आंसर, सिक्स आ गया है, प्लस थ्री, तो क्या आंसर हो जाएगा बेटा, एटीन, ट्वेल्व और प्लस थ्री कितना, फिफ्टीन, कितना आंसर आ गया, फिफ्टीन। तो देखिए ये कितना हो गया हमारा article, number of article six है, ये कितना सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, तो दो आंसर हमारे आगे कौन कौन से भाई, नंबर ऑफ आर्टिकल ये और ये हमारा फिफ्टीन रुपीज़, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो गया, ठीक है, डन। तो नंबर ऑफ आर्टिकल मतलब एक्स के लिए सिक्स आ गई और जो उसका कॉस्ट था वो कितना, फिफ्टीन, तो सिक्स एंड फिफ्टीन आंसर हमारा क्या आ गया बेटा, सिक्स एंड फिफ्टीन, ये हमारा फाइनल आंसर, ठीक है। वैसे तो आंसर हमको बस ऐसे ही लिखना था कि भाई नंबर ऑफ आर्टिकल कितने, सिक्स हैं और कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल कितना, फिफ्टीन रुपी, बस यही हमारा आंसर था फाइनली, ठीक है। चलिए ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन में आएंगे हम लोग। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, अब नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले हमको कुछ चीज़ें सीखनी पड़ेगी कि भाई हमारा नेचर ऑफ रूट्स क्या होता है, ठीक है, नेचर ऑफ रूट्स क्या होता है। तो चलिए अभी यहाँ पे एक चीज़ देखते हैं हम लोग बेटा, देखो अब नेचर ऑफ रूट्स पे ही आपको यहाँ पे क्वेश्चंस कुछ डिपेंड होंगे कि भाई उसका नेचर कैसा है, ऐसे क्वेश्चन मिल रहे हैं आपको। फिर इसके बाद हमको सॉल्व करने वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं बहुत सारे। फिर यहाँ पे वैल्यूज़ हमको पूछ रहा है कि कौन कौन सी इक्वल रूट्स हैं, तो ये सब नेचर मतलब कब इक्वल रूट दिख रहा है, कई सारे आप क्वेश्चन देख रहे हो यहाँ पे जिसमें लिखा है वैल्यू के की क्या होगी जब उसके रूट्स कैसे आ रहे हैं, इक्वल रूट्स आ रहे हैं। अब ये सब है क्या, ये इक्वल रूट्स क्या है, इसकी इसमें भी वही चीज़ पूछ रहा है। अब यहाँ बोल रहा है कि भाई इसमें पॉसिबल है कि नहीं है। तो ये सब चीज़ें करने के लिए सबसे पहले तो हमने क्या फाइंड करना सीखा, अभी रूट्स क्या था, और इसके बाद हम लोग सीख रहे हैं इसमें कि ये इक्वल रूट्स का क्या मतलब है, अगर दो पॉजिटिव रूट्स आ रहे हैं या रियल रूट्स आ रहे हैं, ये सब है क्या। तो इसका जो मेन पार्ट है वो हम क्या बोलते हैं इसको, नेचर ऑफ रूट्स। क्या बोलते हैं बेटा, नेचर ऑफ रूट्स। और इसमें हम फाइंड क्या कर सकते हैं पहले वो देख लीजिए एक बार, nature of roots. So nature of roots में आ, सबसे पहली चीज़ तो हमको ये चेक करना है कि बेटा नेचर ऑफ रूट्स मतलब जैसे आपका आंसर मान लीजिए आपने सॉल्यूशन किया पूरा कंप्लीट, तो कभी आपके पास आंसर ऐसा आ गया कि x equal to minus five, कभी हो सकता है आपका आंसर आ जाए कि भाई x is equal to two, आपका आंसर फ्रैक्शन में भी आ सकता है। तो अब ये नेचर ऑफ रूट्स क्या है, कभी हो सकता है आपका आंसर ऐसा भी आएगा root over something, root over three है, या हो सकता है कभी आप सॉल्यूशन कर रहे हो तो x, x square is equal to minus three आया तो रूट के अंदर भी नेगेटिव वैल्यू आ रही है, रूट के अंदर भी नेगेटिव। तो यही सब चीज़ें क्या नेचर ऑफ रूट्स की, मतलब वो आपका जो रूट्स आ रहा है ना, एक्स की वैल्यू आ रही है, वो फाइनली है क्या, हमें ये चीज़ देखनी है वो फाइनली है क्या। तो चलिए अब इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, नेचर ऑफ रूट्स में सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एक चीज़ फाइंड करते हैं बेटा, जिसको हम बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट। क्या बोलते हैं? डिस्क्रिमिनेंट। तो अपनी बुक में एक चीज़ मिलेगी आपको हेडिंग डिस्क्रिमिनेंट, उसको हम डिनोट कैसे करते हैं, कैपिटल डी से। अब जैसे आपके पास कोई, अ, जो हमारे QUADRATIC EQUATION की स्टैंडर्ड फॉर्म होती है वो क्या होती है बेटा, a x square plus b x plus c, a x square plus b x plus c. तो अब यहाँ पे इसने बोला कि भाई ये इक्वेशन से हमें कुछ रूट्स फाइंड करने हैं और हमको ये बताइए कि इनका नेचर कैसा होगा, मतलब पॉजिटिव होंगे कि वो नेगेटिव होंगे, कि वो रियल होंगे या वो रियल नहीं होंगे, कि ये दोनों रूट्स इक्वल होंगे। तो ये सब फाइंड करने के लिए, अ, हमारे पास एक मेथड है, एक ट्रिक है, हम उसको क्या बोलते हैं बेटा, डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करना। क्या बोलते हैं उसका, इक्वेशन का हम डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करते हैं। तो चलिए डिस्क्रिमिनेंट को किससे डिनोट करते हैं बेटा, कैपिटल डी से। इसका, इसका फॉर्मूला होता है, क्या होता है, जैसे यहाँ पे दिख रहा है आपको बी और ये क्या बेटा सी और ये क्या आपका ए, जितने भी कांस्टेंट है। अब हर क्वेश्चन में डिफरेंट हो गए ऑब्वियसली। तो डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, b square minus four a c. क्या होता है बेटा, b square minus four a c. जब हम बी डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करते हैं, मतलब b square minus four a c की वैल्यू हम फाइंड करेंगे, और जब हम वैल्यू फाइंड करने जाएँगे तो हमें पता चलेगा इसमें तीन कंडीशन आ रही है। कैसी भाई, फर्स्ट, सबसे पहली कंडीशन क्या है बेटा कि इफ आपने जो b square minus four a c find किया, मतलब कि डी फाइंड किया, अगर d is greater than zero है, आपने इसको सॉल्यूशन किया, भाई बी की वैल्यू रखी यहाँ पे, आपने ए की वैल्यू पुट की और सी की वैल्यू, उसको सॉल्यूशन किया। मान लीजिए आपका आंसर आ गया 28, कैसा आंसर आ गया 28, तो वो कैसा है 28, मतलब पॉजिटिव है। तो हम क्या लिखेंगे, if d is greater than zero then, if d is greater than zero then, तब बेटा देखिए क्या आएगा, if d is greater than zero then, जो आपका डी ग्रेटर देन 0 आ रहा है ना, मतलब पॉजिटिव है, तो जो आपके रूट्स होंगे then roots are, then roots are बेटा क्या होंगे, रियल एंड कैसे हो जाएँगे, डिस्टिंक्ट हो जाएँगे। कैसे हो जाएँगे, डिस्टिंक्ट। अब ये डिस्टिंक्ट का मतलब क्या वो समझ लो भाई। रियल तो यू नो वेरी वेल कि रियल नंबर कौन से होते हैं, आपको अच्छे से पता है। डिस्टिंक्ट का मतलब सिर्फ भाई डिफरेंट डिफरेंट होंगे, मतलब जैसे 1 और 3 है, माइनस वन माइनस फाइव है, ये सब चीज़ें, ठीक है। डिस-, डिस्टिंक्ट मतलब डिफरेंट रूट्स और कुछ नहीं। अभी एक कंडीशन ऐसी भी आ रही है, शायद हमने भाई इसका सॉल्यूशन किया तो हमारा जैसे पहले 28 बोला आंसर आ रहा, अब सेकंड कंडीशन ऐसी हो सकती है शायद हमारा आंसर नेगेटिव आ गया। क्या आ गया आंसर हमारा, d is less than 0। क्या लिखेंगे भाई, if d is less than 0 तब क्या होगा, जो रूट्स होंगे बेटा वो कैसे होंगे? रूट्स आर नॉट रियल. कैसे आ जाएंगे? नॉट रियल आ जाएंगे भाई। कैसे आ जाएंगे बेटा? नॉट रियल. तब रूट्स हमारे रियल नहीं होंगे। अभी थर्ड कंडीशन क्या रही है, अभी इसकी एग्जांपल लेंगे, आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। If d is equal to zero, अगर आपका डिस्क्रिमिनेंट किसके इक्वल आ गया बेटा, जीरो के इक्वल आ गया, तो हम क्या बोलेंगे? देन रूट्स आर इक्वल. तो आपके रूट्स कैसे आएंगे? इक्वल आएंगे, रूट्स आर इक्वल. वो पॉजिटिव हो सकते हैं, नेगेटिव हो सकते हैं, इक्वल एंड रियल भी होंगे। तो मतलब इसमें कंडीशन कैसी आ रही है आप देख सकते हो कि ये फर्स्ट सेकंड थर्ड कंडीशन थी कि डी एक बार पॉजिटिव आ सकता है आपका, कभी भी डी नेगेटिव भी आ सकता है। और अगर डी मतलब b square minus four A C, B A C value put करने पर उसको सॉल्व करने के बाद अगर आंसर आपका क्या रहा है, जीरो आ रहा है, डेट मीन्स आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पे हमारा जो आंसर आने वाला है, जैसे टेन और ten, x equal to ten और टेन, दोनों आंसर टेन आ रहे हैं, या फिर x equal to four and four, x equal to three and three, या minus five and minus five, जो भी आंसर आएंगे लेकिन दोनों कैसे रूट्स आएंगे हमारे, इक्वल आएंगे, रियल आएंगे। ठीक है, ये क्लियर है बात। चलिए अब इसके बाद में हम लोग थोड़े इसके क्वेश्चंस में ये चीज़ें अप्लाई करेंगे। हमें बस याद रखना अच्छे से कि अगर भाई d is greater than zero है तो बेटा कंडीशन क्या होगी, roots are real and distinct. अगर डी आपका लेस देन जीरो है तो not real root. If d is equal to zero then roots are equal and real. तो फाइनली हम इक्वल भी लिख सकते हैं तो भी चलेगा, कोई टेंशन नहीं है। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात कि कैपिटल डी से इसको डिनोट करते हैं डिस्क्रिमिनेंट को, उसकी वैल्यू क्या होती है, b square minus four A C. जब भी कभी नेचर ऑफ रूट्स की बात आएगी, कभी भी आपको क्वेश्चन में क्या मिलता है, find the nature of roots, that means आपके माइंड पे तुरंत आना चाहिए भाई हमको कैपिटल डी की वैल्यू फाइंड करनी, डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू हमको फाइंड करनी, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, b square minus four A C. ठीक है, चलिए तो अब इसको जरा क्वेश्चंस में अप्लाई करके देखते हैं। चलिए तो क्वेश्चन में क्या कहना, फाइंड द नेचर ऑफ, देखिए आपको क्वेश्चन ऐसा ही मिलने वाला है, find the nature of roots. कभी भी आपको बोलेगा नहीं वो कि इसका डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करो, ऐसा कुछ भी नहीं मिलने वाला है क्वेश्चन में। कभी भी आपको ऐसा हो, मे बी अगर मिल जाए तो आपका गुड लक, आपकी बहुत अच्छी किस्मत, बट अगर आपको क्वेश्चन आएगा तो ऐसे ही आएगा बेटा। क्या क्वेश्चन आएगा देखिए कि find the roots of the nature of roots of the following quadratic equations if roots are real, तब उसको हमें फाइंड भी करना है, अगर वो रियल है तो उनको फाइंड भी करना है। तो चलिए फर्स्ट पार्ट में आते हैं हम लोग। इसके पहला क्वेश्चन हम लोग करते हैं इसके लिए क्या गिवन है हमको भाई, टू एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स और प्लस का five is equal to zero. अब क्वेश्चन में इसने बोला है भाई कि इसका अगर रूट्स रियल आता है, मतलब आपका डी का आंसर अगर कैसा रहा, पॉजिटिव आ रहा है, तो आपको क्या करना है, उसे फाइंड भी करना है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे बेटा पहले हम क्या लिखेंगे कि ए की वैल्यू कितनी आ रही है मेरे पास, टू आ रही है। मैंने वापस बोला आपको मे बी डिस्क्रिमिनेंट आ भी सकता है, वो पूछता है, लेकिन क्वेश्चन में ऑलवेज ऐसा ही मिलेगा आपको, find the nature of roots. और अगर वो रियल है तो नेचर ऑफ रूट्स आपके माइंड पे तुरंत आना चाहिए, भाई हमको डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू निकालनी, मतलब capital D is equal to B square minus four A C. कभी भी नेचर ऑफ रूट्स का क्वेश्चन आता है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है भाई। चलिए तो A is equal to two, यहाँ से बेटा बी इज इक्वल टू कितना आ रहा है, माइनस का थ्री हो रहा है, एंड सी इक्वल टू कैसा आ रहा है यहाँ पे, फाइव आ रहा है। भाई हमने इसको किससे कंपेयर किया, A x square plus B x और प्लस का C is equal to zero, इसके साथ हमने इसको कंपेयर किया। ए टू आ रहा है, बी कितना माइनस थ्री, सी कितना फाइव। चलिए हमने वैल्यू लिख दी। अब हम लोग लिखेंगे यहाँ पे देन कैपिटल डी डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू क्या होती है भाई, B square minus four A C. चलिए तो अब हम इसको जरा सॉल्व कर लेते हैं, आंसर क्या आ रहा है। हम बी की वैल्यू पुट करेंगे कितना बेटा, माइनस थ्री का स्क्वायर माइनस का फोर, ए कितना गिवन है हमें, टू गिवन है, सी कितना यहाँ पे फाइव गिवन है। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो देखिए आंसर कितना आएगा यहाँ पे, माइनस थ्री का स्क्वायर मतलब कितना हो गया बेटा, नाइन हो गया, यहाँ पे कितना हो गया, नाइन हो गया। अब इसको देखिए चेक करिए कितना आएगा, ये कितना हो रहा है बेटा, ये देखो फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, टेन फोर ज़ा फोर्टी, कितना आंसर आएगा, फाइव टू ज़ा टेन और टेन फोर ज़ा फोर्टी। मीन्स जो आपका आंसर आ गया कैसा आ गया भाई, माइनस का थर्टी वन। भाई फोर्टी में से नाइन माइनस करो तो कितना आएगा, फोर्टी में से टेन माइनस करोगे थर्टी आएगा, नाइन माइनस करोगे थर्टी वन आएगा। लेकिन कैसा आंसर है, नेगेटिव आ रहा है। तो यहाँ पे पूछा इसने कि भाई अगर रियल थे तो ही फाइंड करने हैं आपको, तो हम क्या लिख सकते हैं कि ये डी की वैल्यू जो आ गई हमारी कैसे आ गई, नेगेटिव आ गई। तो हम क्या लिखेंगे, यहाँ लिख देंगे कि हमें क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे कि जो डी हमारा आया वो कैसा आया, less than zero, D is less than zero, so roots are, roots are क्या लिखेंगे, नॉट रियल. क्या लिख देंगे, नॉट रियल. क्या लिख देंगे बेटा, roots are not real. Done, कोई दिक्कत, चेक कर लीजिए अच्छे से। Here d is less than zero, so roots are हम कैसे लिखेंगे, नॉट रियल. तो रियल होते तो फाइंड करते, बट नॉट रियल आ गया। क्यों रियल नॉट रियल आ गया, क्योंकि भाई डी की वैल्यू जो आ गई वो कैसी आ गई यहाँ पे, माइनस का थर्टी वन आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में आते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। तो चलिए ये आई थिंक समझ में आ गया होगा। सबसे पहला क्वेश्चन था तो एक बार और रिपीट कर देता हूँ मैं कि यहाँ पे सबसे पहले उसने क्या पूछा भाई, नेचर ऑफ रूट्स इस इक्वेशन का क्या होगा। जैसे मैंने आपको समझाया था कि कोई भी आपके पास QUADRATIC EQUATION आएगी उसमें बोलेगा इसका नेचर ऑफ रूट्स क्या होगा। सबसे पहला वर्क ए बी सी, इसकी वैल्यूज़ क्या है। फिर क्या चेक करेंगे, हमें तुरंत माइंड पे आना चाहिए भाई नेचर ऑफ रूट्स मतलब डिस्क्रिमिनेंट। डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला क्या है, B square minus four A C. हम बी ए सी की वैल्यू रख देंगे, फिर उसको सॉल्व करेंगे, फिर चेक करेंगे वो नेगेटिव है कि पॉजिटिव है। अगर वो नेगेटिव है तो नॉट रियल, पॉजिटिव है तो रियल, और अगर उसका आंसर जीरो आ रहा है तो भी रियल, क्योंकि इक्वल रूट्स हैं, रियल भी हैं, तो उनको हम फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, देखते हैं क्या गिवन हमको। चलिए लिखते हैं इसको भी भाई कि three x square माइनस का फोर रूट थ्री एक्स और बेटा क्या गिवन हमको प्लस का फोर इज इक्वल टू, इसमें भी वही सेम चीज़ पूछ रहा है भाई, इसका भी नेचर ऑफ रूट्स फाइंड करिए। तो देखो अब यहाँ पे रूट का क्वेश्चन जरूर आ गया, बट कुछ भी यहाँ पे भी वापस मैं बोलूँगा रूट के क्वेश्चन को देखो तो भी घबराना ही नहीं बिल्कुल, आपको बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व करते हैं इसको भी। तो भाई सबसे पहला हमारा वर्क क्या होगा कि यहाँ पे ए इक्वल टू कितना बेटा थ्री आएगा, बी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा माइनस का four root three x, C is equal to क्या आ जाएगा बेटा फोर। कभी भी कोई प्रॉब्लम हो तो हमेशा आप ऐसा लिख लेने का कि A x square plus B x plus C is equal to zero, तो आपको पता चल जाएगा ए कितना थ्री है, बी कितना फोर रूट थ्री बट कैसा माइनस का है, सी इक्वल टू क्या फोर है। सारी वैल्यू लिख दी हमने, फिर डी का फॉर्मूला लगा देंगे, discriminant is equal to B square minus four A C. अभी इसकी वैल्यूज़ रख देते हैं, बी की वैल्यू कितना बेटा माइनस फोर रूट थ्री और इसका स्क्वायर माइनस का फोर, ए कितना है हमारे पास थ्री है, सी कितना है हमारे पास फोर है। सॉल्व करते हैं बेटा इसको, चलिए। तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, थ्री ज़ा फोर्टी एट, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, थ्री ज़ा फोर्टी एट माइनस का फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, थ्री ज़ा फोर्टी एट। ये तो बड़ा कमाल हो गया भाई कि क्या आंसर आ गया, जीरो आ गया। तो चलिए हमें जीरो देखने को मिल गया सेकेंड पार्ट में ही कि आंसर जीरो भी आ सकता है इस तरह से। तो जब हमारा आंसर जीरो आ गया सो हम क्या लिख सकते हैं, सो रूट्स आर कैसे होंगे बेटा, इक्वल एंड रियल। क्या लिख सकते हैं हम लोग, roots are real and equal. तो चलो अब एक बार वापस चेक करते हैं यहाँ पे कि B square minus four A C, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, सही है भाई, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी, कट हो गया आंसर। अब मतलब इसको हमें सॉल्व करना है, तो चलिए यहाँ तक तो आई थिंक समझ में आ गया होगा आपको, कोई टेंशन नहीं। अब इसका सॉल्यूशन कर लेते हैं। तो चलिए वापस से एक बार फिर से ये इक्वेशन लिखी जाएगी और इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का फोर रूट थ्री एक्स और प्लस का four is equal to zero. भाई हमारे रूट्स अगर रियल और इक्वल आ चुके थे, हमने किया देख लिया भाई, तो ये equation three x square minus का four root three x plus four equal to zero, इन्होंने बोला है कि भाई इसको सॉल्व भी कर दो, अगर आपका आंसर आ चुका है तो इसको बेटा आप सॉल्व भी कर दीजिए। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग, कोई टेंशन वाली बात नहीं है।
बहुत ईजी वे में सॉल्व कर लेंगे इसको। तो चलिए इसको जब सॉल्व करेंगे तो सबसे पहला वर्क हमारा वापस से वही कि ये थ्री और ये फोर क्या होगा बेटा, मल्टीप्लाई होगा, क्या आएगा, ट्वेल्व आएगा। अभी ऐसे दो नंबर चाहिए हमको जिनका मल्टीप्लिकेशन ट्वेल्व हो और उनका एडिशन क्या हो, फोर रूट थ्री हो। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ कि भाई फोर रूट थ्री हो और मल्टीप्लिकेशन ट्वेल्व, अब इसको कैसे किया जाए। तो भाई हमने देखा कि चलो एक काम करते हैं कि थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व तो होता है वो समझ में आ रहा है, लेकिन फोर रूट थ्री उसका एडिशन कैसे हो सकता है। ऐसे दो नंबर जिनका एडिशन, अब सिंपल सी लॉजिक है कि आपको पता है कि रैशनल रैशनल के साथ ही ऐड होता है और इरेशनल इरेशनल के साथ ऐड होगा। तो अगर मान लो हम यहाँ पे लिखते हैं भाई कि थ्री रूट थ्री ऐसा मैंने लिखा और इसको मैंने लिख दिया केवल रूट थ्री, ठीक है, तो आंसर क्या आएगा यहाँ पे, आप चेक करोगे तो आंसर आ जाएगा आपका भाई कि थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन आंसर आ रहा है, ये तो पॉसिबल नहीं है। तो चलिए और कुछ चेक कर लेते हैं भाई, ये तो पॉसिबल हमारे लिए नहीं था। तो अब यहाँ पे आंसर आएगा क्या एक्चुअल में, उसको चेक करना कि आंसर आएगा क्या। तो भाई हमने देखा कि फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व आ रहा है हमारा आंसर। अब इसको ऐसे दो नंबर चाहिए हमको यहाँ पे, जो क्वेश्चन में हमें गिवन था एक बार देख लीजिए आप कि थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का four root three x plus one, addition और ये माइनस का साइन था, आप चेक कर लो, एडिशन माइनस, जिसका एडिशन फोर रूट थ्री हो, ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका एडिशन फोर रूट थ्री हो। तो हम क्या लिख सकते हैं, देखते हैं भाई, चलो थ्री एक्स स्क्वायर, ये प्लस का फोर तो ऐसे ही रहने वाला है, इसको स्प्लिट करना है और वो रूट थ्री के टर्म्स में ही होगा, तो क्या two root three two root three possible, एक बार वो भी चेक करते हैं भाई। चलिए टू रूट थ्री और टू रूट थ्री पॉसिबल है क्या, ये भी चेक कर लेते हैं। तो ज़रा मल्टीप्लाई करके देखिए तो root three into root three कितना होगा, थ्री होगा, और टू टू ज़ा क्या आएगा बेटा, फोर आएगा, मतलब ये चीज़ पॉसिबल है हमारे लिए, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, लेकिन दोनों ही नेगेटिव होंगे क्योंकि यहाँ साइन कैसा माइनस का, तो हमने क्या लिख दिया भाई टू रूट थ्री एक्स, और ये भी क्या लिख दिया बेटा टू रूट थ्री एक्स लिख दिया। अब यहाँ पे जब मैंने कॉमन चेक किया, इसमें भी कॉमन चेक करेंगे तो हमें क्या मिल रहा है भाई, हमारा आंसर भी सेम आना चाहिए, वो भी हमें चेक करना है, ठीक है। जब इसमें हम कॉमन चेक कर रहे हैं तो हमारा आंसर कैसा आ रहा है, देखो मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम थ्री को क्या लिख सकते हैं, थ्री को बेटा हम लोग क्या लिख सकते हैं, root three into root three. हम लोग थ्री को क्या लिख सकते हैं, रूट थ्री। और जब एक रूट थ्री आप कॉमन में ले लोगे तो देखो आपको यहाँ पे क्या रूट थ्री भी कॉमन आ रहा है, एक्स भी कॉमन आ रहा है, तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे बेटा, हम ऐसा लिख सकते हैं कि रूट थ्री एक्स हमारा कॉमन है। जब यहाँ थ्री एक्स स्क्वायर था, एक रूट थ्री इसमें से कॉमन में आ गया तो यहाँ पे एक रूट थ्री सिंगल बचेगा, क्लियर है। एक एक्स भी कॉमन आ गया तो एक्स एक्स भी यहाँ पे रह जाएगा, तो रूट थ्री एक्स के यहाँ पे क्या हो गया, रिमेनिंग पार्ट। फिर ये माइनस, अब भाई हमने यहाँ पे रूट थ्री एक्स तो पूरा कॉमन ले लिया, क्या बचा, केवल केवल क्या बच रहा है यहाँ पे माइनस का टू आ रहा है।
सेम here, यहाँ पे केवल टू कॉमन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे केवल माइनस का टू कॉमन दिख रहा है हमें, तो क्या लिख सकते हैं हम लोग, रूट थ्री एक्स। आप मल्टीप्लाई करोगे वापस वही आ जाएगा। फिर यहाँ प्लस का साइन है तो बाहर माइनस है तो अंदर का साइन चेंज, मतलब ये भी माइनस हो गया। ये फोर था तो क्या आ जाएगा बेटा, टू आ जाएगा। अब इसको एक बार चेक कर लीजिए आप, ये भी कंप्लीट है, टू टू ज़ा फोर और माइनस माइनस प्लस भी हमारा कंप्लीट है। दोनों ब्रैकेट भी कैसे आ गए, सेम आ गए। तो फाइनली मेरा मतलब ये था कि ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं जहाँ पे आपको नंबर मिले ट्वेल्व, तो आपको इसको देख के बिल्कुल डरना नहीं, आराम से दो तीन स्टेप में सोचोगे आपको समझ आ जाएगा, क्योंकि हमें ये पता ही है कि हम कभी रैशनल को रैशनल के साथ ऐड करेंगे, लेकिन रैशनल इरेशनल के साथ ऐड होगा ही नहीं, तो दोनों में ही रूट थ्री आना था, दोनों में ही रूट थ्री आना था। तो हम कुछ कंडीशंस को चेक किया, हमें हमें हमारे माइंड पे आया कि भाई ये हो सकता है कि एडिशन जो है फोर आना था तो टू और टू पॉसिबल था, तो हमने रूट थ्री इसलिए वहाँ पे ऐसा लिख दिया, ठीक है। चलो सो फाइनली हमें कैसा दिख गया, root three x minus two, और यहाँ पे भी क्या लिखा है बेटा हमने, root three x minus two. तो आपको बिल्कुल क्लियर पता चल रहा है यहाँ से कि हमारे दोनों आंसर कैसे आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं। देख सकते हैं आप दोनों ब्रैकेट सेम है तो आंसर भी सेम आएंगे भाई। If root three x minus two is equal to zero, then बेटा देखो यहाँ से x की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, two upon root over three. Same वैसे यहाँ पे भी कर देंगे हम लोग, if root three x minus two is equal to zero, बेटा यहाँ से भी x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखिए आप, ये टू वो साइड जाएगा प्लस हो जाएगा और रूट थ्री मल्टीप्लाई में तो यहाँ आके डिवीजन में आ जाएगा। तो दोनों आंसर हमारे कैसे आ गए, इक्वल आ गए, ठीक है। तो ये फाइनल हमारा आंसर था। तो हमने पहले नेचर ऑफ रूट्स भी फाइंड किया, फिर उसको सोल्यूशन करके हमने अपने फाइनल आंसर तक आ गए। चलिए भी नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्या है देखते हैं भाई, सेम वैसे ही है कि इसमें भी वही चीज़ करना है हमको, तो चेक करते हैं भाई टू एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स लिखा हुआ है प्लस का three is equal to zero. अभी तो हम एक्सपर्ट हो चुके हैं तो हमें पता ही चल गया भाई यहाँ पे ए कितना है बेटा, टू है, A x square plus B x मतलब बी कितना है माइनस का सिक्स है, सी कितना बेटा थ्री है। हमें finally nature of roots find करना, तो डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू क्या होती है, डिस्क्रिमिनेंट की value b square minus four a c. हम लोग इसको फाइंड करेंगे तो क्या लिखेंगे, इसकी वैल्यू लिख देंगे यहाँ पे सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा ये माइनस का फोर, ए कितना है बेटा टू है, सी कितना आ रहा है हमारे पास थ्री आ रहा है। सारी वैल्यूज पुट करते जाए, बी ए सी सब वैल्यूज पुट कर दी, इसको सॉल्व कर दिया थर्टी सिक्स, और ये माइनस का कितना आएगा बेटा, ये फोर टू ज़ा एट और एट थ्री ज़ा कितना आएगा ट्वेंटी फोर, या फिर थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, मतलब पॉजिटिव आ रहा है तो ये भी हमारा कैसा हो जाएगा डी हमारा तीनों केस हमको देखने को मिल गए हैं, तीनों केस मिल गए, एक में नेगेटिव भी आया, एक में जीरो के इक्वल आया, और यहाँ पे डी कैसा हमारा पॉजिटिव मतलब ग्रेटर देन जीरो भी आ रहा है। तो देखिए सिक्स में से फोर माइनस तो टू बेटा, और यहाँ पे तो वन, ट्वेल्व आंसर आ गया। तो मतलब कि if d is greater than zero then roots are real.
Then roots are real. क्या लिख सकते हैं बेटा यहाँ पे, देन रूट्स आर रियल. अब हम लोग इसके रूट्स फाइंड करते हैं। चलिए, तो ये तो पता चल गया भाई रूट्स हमें यहाँ पे फाइंड करने हैं क्योंकि रियल आ चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, अब इसको नेक्स्ट पेज में हम लोग थोड़ा फाइंड आउट भी कर लेते हैं। तो क्या लिखें हम लोग यहाँ पे, two x square, now two x square minus का सिक्स और प्लस का थ्री है और प्लस का three is equal to zero. चलिए भाई इसको स्प्लिट करना है। हमें पता है भाई थ्री टू ज़ा क्या हो रहा है भाई, सिक्स हो रहा है। ऐसे दो नंबर चाहिए हमको यहाँ पे जिनका मल्टीप्लिकेशन क्या हो, सिक्स हो, और उनका एडिशन कितना हो, सिक्स हो। तो ऐसे नंबर कौन से हो सकते हैं भाई कि जिनका मल्टीप्लिकेशन भी सिक्स हो और एडिशन भी कितना हो, सिक्स हो। तो क्या हो सकता है, देखते हैं भाई। मतलब मल्टीप्लिकेशन भी सिक्स आ रहा है और एडिशन भी कितना आ रहा है, सिक्स आ रहा है। देखिए यही क्वेश्चन था, हमने फाइनली इसको कर दिया है। तो वैल्यू रखी थर्टी सिक्स आ गई है, सब कुछ करेक्ट है। तो अब हमको थोड़ा सा दिमाग लगाना है यहाँ पे क्या हो सकता है हमारे लिए। तो चलिए देखते हैं भाई, टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। देखो अभी सिक्स आना है, अभी हमने सोचा कि चलो भाई एक काम करते हैं कि ऐसे कौन से नंबर हो सकते हैं जिनका एडिशन भी हो, मतलब थ्री और थ्री और थ्री का मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन आएगा। तो क्वेश्चन का आंसर तो बड़ा अटपटा लग रहा है क्योंकि आंसर रूट में भी आ सकता है। इसलिए हमारे पास एक मेथड एक और भी होता है कि कभी भी आपको ऐसा लगे ना कि हमारा आंसर मतलब थोड़ा सा हमको समझ नहीं आ रहा क्या किया जाए, शायद स्प्लिटिंग मिडिल टर्म से नहीं हो रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे हम पहले ए की वैल्यू लिख दें, कितना आ रहा है बेटा, टू आ रहा है। तो बी इज इक्वल टू क्या आ रहा है यहाँ पे, माइनस सिक्स हो रहा है, और सी की वैल्यू कितनी आ रही है बेटा यहाँ पे, थ्री आ रही है। कभी भी आपको ऐसा लगे ना कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा हम करें तो क्या करें, तो एक फॉर्मूला याद रखिए जिसको हम बोलते हैं QUADRATIC FORMULA, क्योंकि हम ये यूज़ कर सकते हैं टेंथ स्टैंडर्ड में, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। कभी अपने को टाइम नहीं ख़राब करना है सोच के बहुत ज़्यादा। तो दो चीज़ें आपने सब कुछ सीख लिया, फैक्टराइजेशन सीख लिया, सारी चीज़ें हो गई हैं, लेकिन QUADRATIC FORMULA भी सीख लेते हैं एक बार। तो चलिए उसको भी अप्लाई करते हैं, होता क्या है ये QUADRATIC FORMULA है क्या, वी नो क्या बोलते हैं इसको बेटा, QUADRATIC FORMULA। QUADRATIC FORMULA क्या होता है भाई, देखते हैं कि इसमें जब भी हमको x की वैल्यू फाइंड करनी है तो ये फॉर्मूला याद करना पड़ता है भाई, माइनस बी, और इसका बेनिफिट क्या है ना कि हम b square minus four A C की जो वैल्यू वो फाइंड कर चुके हैं और इसके अंदर आता है वो, इसलिए हम इसको यूज़ करेंगे ना तो हमारा बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, टाइम भी बचेगा और हमारा आंसर भी आ जाएगा, b square minus four A C upon two a.
ये फॉर्मूला होता है minus b plus minus root over b square minus four a c upon two a. चलिए वैल्यूज रख देते हैं यहाँ पे। तो बी कितना बेटा, माइनस का, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, प्लस माइनस रूट ओवर। अभी हमने इसको सॉल्व किया था, कितना आया था बेटा, thirty six minus four a c. देखो फोर कि फोर और ए कितना आपके पास, ये टू है, सी कितना, तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और डिवाइडेड बाई कितना आ रहा है आपके पास, टू ए, मतलब कितना हो गया, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर। तो फाइनली आपका कुछ ऐसा आंसर आ रहा है कि minus six plus minus six plus minus root over twelve और डिवाइडेड बाई कितना आ रहा है बेटा, टू टू ज़ा फोर आ रहा है। तो यहाँ पे दो आंसर आपके आ रहे हैं, कौन कौन से आ रहा है, एक आंसर आ रहा है इसके साथ प्लस वाला और एक माइनस वाला। थोड़ा इसको ब्रेक कर लेते हैं हम लोग। तो चलिए इसको थोड़ा ब्रेक करेंगे तो कैसा लिखेंगे हम, एक्स इक्वल टू क्या आ रहा है आंसर आपका, six plus minus root twelve था, तो रूट ओवर ट्वेल्व को हम क्या लिख सकते हैं, टू टू ज़ा फोर थ्री ज़ा, मतलब टू रूट थ्री लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं बेटा, टू रूट थ्री और डिवाइडेड बाई कितना आएगा यहाँ पे, फोर। तो यहाँ से हम टू को कॉमन भी ले सकते हैं। तो जब हम टू को कॉमन लेंगे तो क्या आएगा बेटा, थ्री प्लस माइनस है यहाँ पे, plus minus root over three, two तो कॉमन में गया, तो आगे आंसर आपका ये कुछ ऐसा आंसर आ गया, टू वन ज़ा टू टू ज़ा, मतलब कि एक्स इक्वल टू एक आंसर आ रहा है आपका कैसा, three plus root three by two. एक हमने पॉजिटिव वाला नंबर ले लिया और दूसरा एक्स हमारा क्या रहा है बेटा, थ्री माइनस का रूट थ्री और डिवाइडेड बाई टू। तो ये हमारे आंसर कुछ इस तरह से आ रहा है। ऑब्वियसली ये भी एक रियल नंबर है, लेकिन जब ये आंसर, अब हमको ये तो क्लियर पता ही था कि हमने भाई वहाँ पे ट्राई तो की, ऐसा नहीं कि ट्राई नहीं किया। जब हमारा question by splitting middle term से नहीं हुआ, हमने ट्राई किया, बट हमें ऐसा कौन सा नंबर हो सकता है कि जिनका मल्टीप्लिकेशन भी सिक्स हो और उनका एडिशन भी सिक्स हो, तो भाई थ्री और थ्री सिक्स कर रहे हैं तो नाइन आ रहा है। तो जब ये चीज़ पता चला तो हमने क्या, तब आपको क्या यूज़ कर लेना वहाँ पे, QUADRATIC फॉर्मूला। ये QUADRATIC फॉर्मूला है आपका और बिल्कुल सिंपल वे में इसमें आपका आंसर प्लस माइनस में आता है, दो, एक प्लस वाला और एक माइनस वाला आंसर। तो ये आपका फाइनली आंसर आ गया है, ये आपका फाइनल आंसर, ठीक है। चलिए एक देख लीजिए अच्छे से। तो यहाँ पे हमने टू कॉमन लिया था तो कितना हो गया था, थ्री टू जा सिक्स हो रहा है वहाँ पे, और टू टू जा वो टू वन जा टू रूट थ्री आ रहा है। तो ये हमारा क्वेश्चन डन हुआ अभी, ठीक है। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में आएंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन में आएंगे। तो अब यहाँ पे बोल रहा है कि अभी मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि भाई इक्वल रूट्स हमको पहले से ही गिवन है। यहाँ पे क्या गिवन है देखिए, find the value of k, find the value of k. क्या क्वेश्चन बोल रहा है, फाइंड द वैल्यू ऑफ के। ये के की वैल्यू हमें यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। Each of the following quadratic equation, uh, so they have the uh, two equal roots. हमें इक्वल रूट्स अब गिवन है, हमको इक्वल रूट्स गिवन है मतलब पता चल गया हमें लिखना क्या है। पहली चीज़ तो यहाँ पे इसके सॉल्यूशन में हम क्या लिखने वाले भाई कि if roots are equal, हमें कैसे रूट्स गिवन, देखिए यहाँ पे क्या बोला उसने, इक्वल रूट्स गिवन है। Then we know very well कि इसका जो डिस्क्रिमिनेंट आता है वो कितना होगा बेटा, जीरो के इक्वल आएगा। सो वी कैन राइट कि b square minus four a c is equal to zero. कितना, b square minus four a c is equal to zero. चलिए अभी हम लोग इसको आगे अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते ना। क्या इक्वेशन गिवन थी, हमें पता चल गया भाई कि हमें डी को किसके इक्वल करना है, जीरो के इक्वल। तो चलिए क्या लिखा था, टू एक्स स्क्वायर प्लस का k x plus three is equal to zero. ठीक है, यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी आ रही है बेटा, टू आ रही है। बी इक्वल टू क्या आ रहा है बेटा, के आ रहा है। सी इज इक्वल टू क्या आ रहा है बच्चा, यहाँ पे थ्री आ रहा है। तो चलिए सॉल्व करते हैं इसको। B square minus four a c is equal to zero. क्या लिख देंगे ब्रैकेट में, इफ रूट्स आर, वैसे हम पहले लिख चुके थे फिर भी ब्रैकेट में बता दो, इफ रूट्स आर इक्वल। ब्रैकेट में इसलिए लिखना सही है कि भाई एग्जामिनर को पता चल जाएगा कि आपने ये अप्लाई क्यों किया, क्योंकि भाई हम रूट्स कैसे गिवन थे, इक्वल थे, वैसे हमने यहाँ लिख दिया है कि अगर ऐसा होता तो डी इक्वल टू, फिर भी ब्रैकेट में बता देने का, तो कोई टेंशन ना रहे हमें भी। चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं, बी की वैल्यू क्या आ रही है बेटा, के है, तो के स्क्वायर हो जाएगा, माइनस फोर, ए की वैल्यू क्या है, टू है, सी क्या गिवन है हमको यहाँ पे, थ्री गिवन है, इज इक्वल टू ज़ीरो। तो हमको पता चल रहा है भाई थ्री फोर ज़ा, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, मतलब आंसर आ रहा है आपका k square is equal to twenty four. ये वैल्यू माइनस किया कि उसको पॉजिटिव कर देंगे वहाँ जाके, तो ट्वेंटी फोर आ रहा है, फोर टू, तो अब देखो के स्क्वायर अगर ट्वेंटी फोर आ रहा है तो भाई के इक्वल टू क्या आएगा, के इज इक्वल टू क्या हो सकता है बेटा, प्लस माइनस का क्या आंसर आ सकता है, रूट ओवर ट्वेंटी फोर। और रूट ओवर ट्वेंटी फोर को हम क्या लिख सकते हैं, क्या आंसर आएगा, रूट ओवर ट्वेंटी फोर। अब भाई ट्वेंटी फोर को हम क्या लिख सकते हैं, सिक्स फोर ज़ा होता है, तो, अ, सिक्स फोर ज़ा, और फोर को अगर रूट के बाहर करेंगे तो two, two root six plus minus two root six, ये हमारा आंसर। ठीक है, सो के की वैल्यू क्या रही बेटा, प्लस माइनस का टू रूट सिक्स। एक बार चेक कर लीजिए अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये ए टू है, के गिवन है, सी की वैल्यू थ्री गिवन है हमको, क्या आंसर आ रहा हमारा, b square minus four a c, हमने वैल्यू पुट की बी की, ए की वैल्यू कितना टू पुट कर दिया, सी को थ्री पुट किया, थ्री टू सिक्स, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर, तो के स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई ट्वेंटी फोर। जब रूट लगाएंगे तो रूट को हम ब्रेक करेंगे, तो आपको अगर रफ में करना है तो आप कर सकते हैं इस तरह से। मैं आपको समझा देता हूँ भाई, ट्वेंटी फोर को हमने क्या ब्रेक किया कि भाई, अ, कितना सिक्स इंटू फोर, और ये जब रूट के अंदर था तो रूट से जब ये फोर बाहर जाएगा तो कितना टू आ जाएगा, इसलिए हम क्या लिख सकते हैं टू रूट सिक्स। वापस अंदर भेजेंगे इसको तो फोर हो जाएगा, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे आके डन हुआ। ठीक है, चलिए अभी बात करते हैं चलो ओके, तो बेटा देखिए अभी दो तीन क्वेश्चन और हैं, इसको भी फाइनली सॉल्व कर लेते हैं अच्छे तरीके से ताकि आपका बेस और क्लियर हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन जब आपके सामने आ रहा है ना, जब ये क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है तो देखो इसको क्या लिखेंगे बेटा, के x x minus two plus six equal to zero. देखो आप लोग इसमें और भी जितने क्वेश्चन आप सॉल्व करोगे ना उतना अच्छा। आपके पास जो भी अदर बुक्स हैं वहाँ से क्वेश्चन लीजिए, इसके एग्जाम्पल्स एग्जाम्पल जरूर करिएगा एनसीईआरटी के जितने भी वो सारे क्वेश्चंस। एनसीईआरटी तो बिल्कुल अच्छे से करना है आपको, बहुत अच्छे से। बाकी अदर बुक्स से भी कहीं से क्वेश्चन मिलते हैं तो प्रैक्टिस करिए, ठीक है बेटा। देखो अभी यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले तो इसको हम लोग क्या करने वाले हैं कि इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं अंदर। कितना आ जाएगा बेटा ये के एक्स स्क्वायर, कितना आ जाएगा के एक्स स्क्वायर माइनस का टू के एक्स, ओके, और प्लस का सिक्स इक्वल टू ज़ीरो। देखिए क्वेश्चन एकदम सिंपल है, कोई टेंशन वाली बात नहीं, यहाँ पे आराम से सॉल्व करेंगे कि भाई के एक्स स्क्वायर हो गया ये और माइनस का टू के एक्स हो गया plus six equal to zero. फिर हमको फाइनली यहाँ पे क्या चेक करना है, क्योंकि हमें और पहले से ही पता है कि रूट्स हमारे कैसे गिवन है, इक्वल गिवन, तो हमें पता है कि डी इक्वल टू जीरो होगा, ठीक है। तो पहले तो हम ए की वैल्यू लिखेंगे, कितना आ रहा है बेटा, के आ रहा है, बी इज इक्वल टू कितना आ रहा है बच्चा, माइनस का टू के आ रहा है, और सी इज इक्वल टू हमारे पास क्या आ रहा है यहाँ पे सिक्स आ रहा है, ठीक है। चलिए अब इसको सॉल्व कर देते हैं। ए की वैल्यू मिल गई, बी की वैल्यू भी आ गई और हमारे पास सी की वैल्यू भी आ गई। अब हम क्या लिखेंगे कि we have roots are equal, roots of quadratic equation are equal. अगर हमारे QUADRATIC EQUATION के रूट्स इक्वल हैं, so we can write d is equal to zero, so d is equal to zero. Value रख देते हैं इसकी, डी की वैल्यू भाई b square minus four a c is equal to zero. Value put करते हैं, कितना माइनस का टू के है, इसका स्क्वायर करेंगे हम लोग यहाँ पे बेटा, माइनस का फोर ए कितना आ रहा है हमारे पास, के आ रहा है, और सी कितना गिवन है हमको, सिक्स गिवन है, इज इक्वल टू ज़ीरो के। तो चलिए ये कितना हो जाएगा बेटा, फोर के स्क्वायर, फोर के स्क्वायर, फिर ये क्या माइनस का सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर के, तो हम क्या लिख सकते हैं बेटा यहाँ से कि four k square is equal to कितना भाई, ट्वेंटी फोर के। अभी ये के इसके साथ कट कर सकते हो आप, क्या लिख सकते हैं यहाँ पे भाई, four k is equal to twenty four. तो बेटा यहाँ से अगर हम के की वैल्यू फाइंड करेंगे तो क्या आंसर आएगा, twenty four divided by four, answer आपका आ गया कितना, सिक्स। के इज इक्वल टू क्या आंसर आया बेटा, सिक्स आंसर आ गया, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ गया के इज इक्वल टू सिक्स। तो ये प्रोसेस था हमारे, जो इक्वेशन गिवन थी उसको लिखा, फिर हमने बताया भाई कि रूट्स इक्वल हैं तो डी का वैल्यू क्या होगा, जीरो के इक्वल आएगा, उसकी वैल्यू पुट कर दी b square minus four is equal to zero, और फाइनली उसको हमने आगे सॉल्व कर दिया, ठीक है।
सो, अभी ये आंसर हमारा आ चुका है। अब इसके बाद जो है अभी यहाँ तक हमने इसको कंप्लीट किया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे बेटा कि अब देखिए अभी हमने क्या किया, डिस्क्रिमिनेंट सीख लिया पहले अच्छे से कि डिस्क्रिमिनेंट होता क्या था, और डिस्क्रिमिनेंट का जो हमारा फॉर्मूला था वो कितना था, B square minus four A C. उसको डिनोट कैसे करते, कैपिटल डी से। हमने उसको अप्लाई भी कर लिया, आपने इतना सीख लिया। अब जो वर्ड्स प्रॉब्लम आएंगे, वर्ड प्रॉब्लम आएंगे हमारे पास, उसमें भी यही चीज़ आएगी कि भाई अगर कोई चीज़ पॉसिबल है, कब पॉसिबल है। अब जब आपके एक्स का जो वेरिएबल के आंसर आएंगे, बाई चांस अगर आपका वेरिएबल का आंसर बाई चांस आप बोलिए कि रियल नहीं आता है, अगर वो रियल नहीं आता है आंसर, तो आप क्या बोलोगे उसमें कि आ, मतलब रूट के अंदर कभी भी नेगेटिव वैल्यू आ रही है, मतलब पॉसिबिलिटी है ही नहीं आपके लिए, तो पॉसिबल कब होगा आंसर आना। कोई भी वर्ड प्रॉब्लम है, मान लीजिए लेंथ है, ब्रेथ है, या कोई भी चीज़ गिवन है, पॉसिबल कब होगा आंसर आना, जब रूट्स कैसे हों, इक्वल हों, रियल और डिस्टिंक्ट हो। लेकिन अगर d is less than zero होगा तो आपका आंसर आना इम्पॉसिबल है। तो अब कुछ क्वेश्चंस ऐसे आएंगे, उसको हम लोग आगे डन करेंगे। चलिए ओके, सो चलिए thank you so much, thank you so much.